यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए सहरसा से खुलकर अलग अलग स्टेशनों से होते हुए राजधानी के पाटलिपुत्र स्टेशन पर आने वाली गाड़ी संख्या एक सौ बत्तीस जीरो पाँच और पाटलिपुत्र से सहरसा को जाने वाली गाड़ी संख्या एक सौ बत्तीस जीरो छः सहरसा-पाटलिपुत्र-सहरसा जनहित एक्सप्रेस अब सोनपुर मंडल के महनार रोड स्टेशन पर भी रुकने वाली है। एक्सपेरिमेंट के तौर पर इस स्टेशन पर जनहित एक्सप्रेस का दो मिनट का ठहराव प्रदान करने का निर्णय लिया गया है। इसी प्रकार जयनगर से खुलकर पटना जंक्शन को आने वाली गाड़ी संख्या एक सौ पचपन उनचास और पटना से वापस जयनगर को जाने वाली गाड़ी संख्या एक सौ पचपन पचास जयनगर-पटना-जयनगर एक्सप्रेस का ढोली स्टेशन पर एक्सपेरिमेंट के तौर पर ठहराव प्रदान करने का निर्णय लिया गया है। यह ठहराव दो मिनट का होने वाला है। गाड़ी संख्या एक सौ बत्तीस जीरो पाँच सहरसा-पाटलिपुत्र जनहित एक्सप्रेस चार जून से सोनपुर मंडल के महनार रोड स्टेशन पर भी रुकने वाली है। सहरसा से तेईस बजे खुलने वाली सहरसा-पाटलिपुत्र जनहित एक्सप्रेस दो बजकर चालीस मिनट पर महनार रोड स्टेशन पहुंचेगी और यहां दो मिनट रुकते हुए दो बजकर बयालीस मिनट पर आगे के लिए प्रस्थान करेगी। वापसी में ये गाड़ी संख्या एक सौ बत्तीस जीरो छः पाटलिपुत्र सहरसा जनहित एक्सप्रेस पाटलिपुत्र से नौ बजकर दस मिनट पर खुलकर हाजीपुर होते हुए दस बजकर इकतालीस मिनट पर महनार रोड पहुंचेगी और दो मिनट रुकते हुए दस बजकर तैंतालीस मिनट पर आगे के लिए प्रस्थान करेगी। गाड़ी संख्या एक सौ पचपन उनचास जयनगर पटना एक्सप्रेस पाँच जून से ढोली स्टेशन पर भी रुकेगी। जयनगर से पाँच बजकर दस मिनट पर खुलने वाली जयनगर पटना एक्सप्रेस बरौनी दरभंगा होते हुए आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर ढोली स्टेशन पहुंचेगी और यहां से दो मिनट रुकने के बाद आठ बजकर सैंतालीस मिनट पर आगे के लिए प्रस्थान करेगी। वापसी में ट्रेन गाड़ी संख्या एक सौ पचपन पचास पटना-जयनगर एक्सप्रेस पटना से शाम के सवा तीन बजे खुलकर छह बजे ढोली पहुंचेगी और दो मिनट रुकते हुए छह बजकर दो मिनट पर आगे के लिए प्रस्थान करेगी। पटना से News18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।